तित प्रजन्या ये दोस्तों सब्द आपने कहीं बार भास्रीमत वगवद गीता में सुना होगा और किस प्रकार से स्रीमत वगवद गीता का ये स्लोक सार्थक होता है सिखनी पिकरेंस होता है हमारे सिविल सर्विसेश की वैल्यूज में आपको जुरूर पता होना चाहिए और आपको ओगा सर मैं तो सिविल सर्विसेश की त्यारी करता नूं यहूं तब भी आपको जानना चाहिए क्यों कि ये वैल्यूज ही है क्योंकि हमारा सिविल सर्विसेश का जो मोटो है वो है सीलम परमम भुसलम यानि कि करेक्टर इस आल्वेज बर्सिप यानि कि जो हमारी जो 97 जब जो यह कोर्स अभी खतम गुआ था फाउंडेशन कोर्स उसमें प्रेशिडेंट मोध्या ने जो है जो तीन गुड़ बताएं एक सिविल सर्वेंट के वो बहुती जो है एक तरीके से बहुत अच्छे गुड़ हैं जिनको हर सिविल सर्वेंट को अपनाना चा और पाप पुन्य का ये सब मन में ध्यान रखे बिना आपको सिर्फ कर्म करना चाहिए यही इस्तित प्रज्ण है लेकिन जो मोध्या ने जो हमारी प्रेशिडेंट मोध्या उन्होंने कहा है कि सिविल सर्वेंट में तीन गुड़ बहुत होने चाहिए फस्ट एनोनिमिटी अनोनिमिटी का मतलब है एक सिविल सर्वेंट को अग्दम गुप्त होना चाहिए सीक्रेट लेकिन आज के सिविल सर्वेंट को आप क्या देखते हो वो धुरंतलू लिया गुमते है वो कैमरा लेके चलते हैं वो कैमरा लेने के साथ साथ अभी मैंने देख रहा था अभी ज सकता है मतलब आप फर्ष्ट टापर आएं अच्छी बात है आप तो जो है UPSC का मतलब है seriousness यानि कि आप जो है serious के उसमें रही है क्योंकि UPSC का मतलब है आप खुस रही नहीं सकते आपके मन पे हमेसा एक गंभीर आपके मैं पर बिचार होने चाहिए गंभीर आपका चेहरा दिखना चाहिए लेकिन उस वेक्ति को मैंने देखा वो टापर है और वो जो है डांस कर रहा एक दम खुले प्रकार से तो यह मुझे कुछ हाजम नहीं हुआ हलां कि नए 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 टापर है चली कोई बानने जो हो गया सो सब्छे वह सका प्रयम्रेन कर सकता है उसको किसी भी प्रकारा का रडर लेने की आव सकता नहीं है डिन यह चाहिए दिखना सक्षे प्रतृब करना पड़ेगा यही तो स्चित परजने है कि आप कर्म कर दे आपको उससे चल्याव्य मिलेगा इसमें आपकी कोई भी आ सकती नहीं है यानि कि civil servant का काम है कि वो कर्म करें सिर्फ कर्म करना है उसको उसको कितना प्रोस्कार मिलेगा जनता नहीं देगी यह देगी क्योंकि वो minister के लिए काम करता है भाई आप तो permanent executive हो आपका काम प्रोस्कार प्रात करना नहीं जनता जे आप minister के लिए काम करते हो आप अपने काम के लिए उत्तरदाई नहीं होते हो आप जो भी काम करोगे जो भी policy formation करोगे जो भी implementation करोगे अगर वो फेल हो जाती है अगर वो pass हो जाती है उसमें आपको कोई भी credit नहीं मिलेगा क्योंकि आपका काम सिर्फ anonymity का है आपका काम जिर्फ करना है आप इस्तित प्रजन के तरीके से आप अपना कर्म कीजिए उसमें आ सकती मतर किए लेकिन आज की नेताओं को आप देख लीजिए आज के सोरी आप युवाओं को देख लीजिए जो बनते हैं आप सर उन नहीं ने जो बनते हैं तो कैमरा लेकर चलते हैं आपने कामों को दिखाते हैं जनता को ये सब एक सिविल सर्वेंट के value नहीं है उनको सायद इनकी पता नहीं होगी पता भी होगी तो वो भूल जाते हैं उनको याद दिलाना पड़े हैं दूसरा चाहिए सबसे बड़ी गंबीर चीज है वो है ability जैसे सिविल सर्वेंट के अंदर ability होनी चाहिए हलां कि वो परिच्छा पास करके आते हैं जिंदिगी भर नएन एक कोर्स सीखना है जबकि government आपको इतना बड़ा सा जो है exposure देती है आपको सीखने की इतनी सारी चीजें देती है आप जो भी सीखना चाहिए आपको government सिखाती है आपको सरकार इतना पैसा आपके उपर खर्च करती है लेकिन अमारे civil servants सीखना बंद कर देते हैं फिर वो पुराने ठर्रे पे लॉट सिब बाले ठर्रे पे चलने लगते हैं तीसरा अगर गुड की बात की जाए तो तीसरा गुड है जो austerity austerity का मतलब यह होता है कि आपको जितना भी मिल ला है पैसा जितना भी आपको जो है salary मिल लाई है आप उसी में खुस रहे हैं उसी से जनता का भला करें आपके अंदर आई नहीं मैं नहीं आपके अंदर हम की feeling होनी चाहिए आपके अंदर जो social जो privilege एक समाज है जो जिसमें जो नीचले तपके की लोग हैं उनको अफलिट करने का काम उनके लिए जो है अच्छी policy अच्छे उनके साथ काम करने का काम ताकि वो भी जो हैं उपर उठके आएं उनको समाज में अफलिट करने का काम आपका है आप इस बास से बिल्कुल भी दूर रहें कि आपको salary कितनी मिल लए है आप इस लालच में बिलकुल भी ना है जो मिल ला है वो ठीक है क्योंकि आपको पहले पता था कितनी salary मिलेगी अकर आप लालच में आते हो तो फिर यह सिविल सर्वेंट का value नहीं है सिविल सर्वेंट का value है कि उसके अंदरा austerity होनी चाहिए जितना उसको salary मिला उसमें उसको satisfy होना चाहिए और जो सबसे जरूरी चीज अनॉनिमेटी तो जरूर होनी चाहिए उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आपको पसंद आपको लाइक करें चैनल को सब्सक्काइ करता हुआ है